हेलो गाइस, आज हम शुरू करने जा रहे हैं Foot step bearing. ठीक है, आपकी नेक्स्ट असेंबली है हमारे पास। ये जो वीडियोस बना रहा हूँ ये बना रहा हूँ Panjab University Chandigarh के बच्चों के सिलेबस है इंजीनियरिंग का। Machine drawing subject है, 3rd Semester Mechanical उनके लिए है। तो बाकी स्टूडेंट्स भी सीख सकते हैं जिन्होंने ऑटोकैड इन्वेंटर सीखना है, ऑटोडेस्क इन्वेंटर वो कर सकते हैं। आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं Foot step bearing. पहले सबसे पहले हम drawing रीडिंग करेंगे। Drawing रीडिंग के बाद हम पार्ट मॉडलिंग करेंगे और पार्ट मॉडलिंग के बाद हम असेंबलिंग करेंगे। ठीक है, तो इसके अंदर हमारे पहले, पहले पार्ट देख लेते हैं कितने हैं हमारे पास। ठीक है, एक हमारे पास बॉडी पार्ट हो गया और यहाँ पे हमें कह रहा है कि पिन भी है आपकी जिसका डाया 3 है और 10 मीटर्स की लॉन्ग लेंथ है। तो एक पार्ट के बारे में डिफाइन कर रखा है, उसकी यहाँ पे drawing नहीं है। ठीक है, तो बॉडी हो गया पार्ट आपका, Bush हो गया आपके पास, Shaft हो गई एक माइल्ड स्टील की आपके पास, और ये आपके पास एक पैड दे रखा है। ठीक है, और ये आपका एक पिन है। तो आपका टोटल पार्ट हो गए body 1 2 3 4 एंड 5। तो 5 पार्ट्स हैं। सबसे पहले drawing कर लेते हैं हम। Drawing हमारे पास सबसे पहले बॉडी की है। जो आपके पास ये लाइंस दिख रही हैं, इस लाइंस को बोलते हैं हम हैचिंग लाइंस। ठीक है, हैचिंग लाइंस का मतलब होता है कि आपका इस सेक्शन को उन्होंने हाफ काट रखा है। ए एक से आपको बता रहा है कि इस डायरेक्शन में काटा हुआ है। तो इस डायरेक्शन में काटने के बाद जो आपका पीस आप देखोगे, आप इस डायरेक्शन में देखोगे, अपवर्ड डायरेक्शन में। तो ये आपके पास फ्रंट व्यू है और ये आपके पास टॉप व्यू है। ठीक है, तो अगर फ्रंट व्यू में देख रहा हूँ यहाँ पे, तो फ्रंट व्यू के अंदर मुझे यहाँ पे दिखा रहा है आपके पास कि ये 204 की आउटर लेंथ है मेरे पास। ठीक है, उसके बाद नीचे कुछ स्लॉट जो कटा हुआ है यहाँ पे हमारे पास डॉटेड दिखा रहा है। ठीक है, ये हमारे पास दो रेक्टेंगल है यहाँ पर, वो दिखा रहा है कि ये 10 एम एम एज से है, कॉर्नर से है। फिर यहाँ से जो इसके ऊपर हमारे पास इसकी हाइट दे रखी है वो 16 की दे रखी है। 16 के बाद ऊपर प्लस थ्री एम का हमें एक ये दिखा रहा है, जो हमारे पास ये एक सर्कल है, सर्कल के अंदर हमारे पास ऑब्लोंग कटा हुआ है। ऑब्लोंग कटा कैसा हुआ है, यहाँ पे हमारे पास डॉटेड लाइन चल रही है ये वाली। ठीक है, तो ये आपका थ्रू आउट कट हो रखा है। और इसके सेंटर से, इसके सेंटर से इसके सेंटर का जो डिस्टेंस है वो आपको लिख रखा है, सेंटर रेडियस जो आपके डिस्टेंस बनेगा 140 का है इसके सेंटर से इसके सेंटर तक का। ठीक है, इसकी आपको स्पेसिफिकली जो ऑब्लोंग की है वो डायमेंशन दे रखी है 22/16। हम यहाँ से बेसिक स्टार्ट करते हैं, आपका एक्स वाई लेते हैं 0 0 10, यहाँ पे मेरा गैप आया इस एज से जो हमारा स्लॉट नीचे कटा हुआ है। ठीक है, फिर 204 फुल लेंथ है। इन दोनों रेक्टेंगल जो हमारे रेक्टेंगल कटे हुए हैं, ये दोनों रेक्टेंगल के बीच का गैप है 13 का, सेंटर से है। ठीक है, सिमेट्रिक डायग्राम है मेरे पास। और जो कट आपका है वो थ्री एम का है, थ्री एम के ऊपर थर्टीन एम एम, यहाँ सिक्सटीन एम एम इसकी हाइट हो रही है आपके पास, और यहाँ भी सिक्सटीन एम एम आपको दिखा रहा है। ठीक है, उसके बाद थ्री एम का आपका स्टेप है। उसके बाद इस स्टेप से दिखा रहा है कि आपने अंदर जो बनाना है प्रोफाइल उसकी हाइट दे रखी है आपके पास कि थर्टीन एम का आपका जो है वो सिक्सटी टू डाया का होगा। फिर थर्टी सेवन लेंथ उसके ऊपर जो आएगी आपकी, उसका आपका डाया होगा सिक्सटी फाइव का। उसके ऊपर जो टॉप लेंथ है वो आपकी इलेवन लेंथ है, सिक्सटी टू इसका डाया है। ठीक है, और ओवरऑल बाहर से बाहर जो डाया है वो आपका डाया नाइन्टी फाइव है। ये सिंबल जो आपका डाया का होता है। ठीक है, अगर रेडियस होगा तो वहाँ पे आर लिखा होगा। ठीक है, अब सिक्सटी वन ये पूरी लेंथ आपको दिखा रहा है। अगर आप इसको सम करोगे thirteen plus thirty seven plus eleven तो ये आपका बनेगा सिक्सटी वन, वही दिखा रखा है यहाँ पे। जो आपका ये टेपर कर रखा है, टेपर का उन्होंने दिखा रखा है कि टेपर आपका फाइव एम एम का होगा गैप आपका यहाँ से टू हंड्रेड फोर के आउटसाइड से। तो इसका मतलब अगर आपने चेक करना हो कि अंदर वाली जो मेरी लाइन होगी वो आपकी होगी वन नाइन्टी फाइव फोर की, फाइव यहाँ से कम हो गया, फाइव यहाँ से कम हो गया, ठीक है। तो इतना आपका यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब इसमें एक चीज़ दिखा रहा है कि आपका यहाँ पे एक होल सा दिखा रहा है कटा हुआ, तो ये आपकी कैविटी बना रखी है उन्होंने पिन के लिए, जिसका डाया होगा थ्री और लेंथ होगा टेन, और वो कह रहे हैं कि आपका ये हाफ आएगा बॉडी के अंदर, ये आपकी बॉडी इसके अंदर आएगा, ठीक है, कास्ट आयरन की बॉडी आपकी, और जो आपके हैचिंग मार्क्स है कास्ट आयरन के हैं, ठीक है। तो ऊपर अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे देखेंगे हम, हमारे पास यहाँ पे दे रखा है उन्होंने कि हाफ कैविटी आपकी जो पिन की है यहाँ पर आएगी पैड के अंदर, ठीक है। तो अभी हम इस पहले पार्ट को पूरा कर लेते हैं बॉडी को। अब हमारा ऊपर से हम चेक कर रहे हैं, हमें पता है कि ये वाला यहाँ से लेके आउटर साइड जो रेक्टेंगल के हमारे पास लेंथ है वो टू हंड्रेड फोर की है, तो विड्थ हमारे पास वन हंड्रेड फोर्टीन की है और इसकी हाइट हमारे पास सिक्सटीन की है। और अगर पूरी ऑल आल मेजर करता हूँ तो सिक्सटी वन प्लस सिक्सटीन होगा, जो कि आपकी बनेगी सेवेंटी सेवन, ओके। अब ये कह रहा है कि आपका यहाँ पर ऑब्लोंग का जो साइज़ है वह है सिक्सटीन माइनर डाया और ट्वेंटी टू मेजर डाया, ठीक है। और सेंटर से इसका डिस्टेंस होगा जो उसके सेंटर का ट्वेंटी एट का होगा, ट्वेंटी एट यहाँ से ट्वेंटी एट वहाँ से, और ये सेंटर एट यहाँ से है, तो ये वन फोर्टी का मतलब यहाँ से सेवेंटी होगा सेंटर से, ठीक है। उसके ऊपर जो सर्कल आपका पूरा बन रखा है ये है डाया थर्टी एट का। जो आपका ये रेक्टेंगल का स्लॉट हमने नीचे काटा हुआ है, जो टेन हमने यहाँ से लिया है, तो टेन आपका ऑल साइड से, यहाँ से भी टेन है आपका जो दे रखा है इसने यहाँ पर, यहाँ भी टेन है आपका, और यहाँ से टेन और यहाँ से टेन, बीच में आपका थर्टीन का होगा, ठीक है। तो इससे आपको चाहे इसकी आपने रेक्टेंगल की डायमेंशन निकालनी है आप वो निकाल सकते हो, नहीं निकालनी तो वैसे ही बन जाएगा आपका, ठीक है, अगर आप साइड से डिस्टेंस दे दोगे उस हिसाब से। ये आपका जो पिन है उसका यहाँ पे होल का दिखा रहा है आपको टॉप व्यू में, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी हाफ कैविटी फॉर पिन जो हम यहाँ पे लगाएंगे, हमारा इस बॉडी में भी लगेगा, इस पैड में लगेगा, मतलब वन फोर्थ हमारा आएगा Bush के अंदर, वन फोर्थ हमारा आएगा पैड के अंदर, और हाफ हमारा आएगा बॉडी के अंदर। तो अगर मैं पैड की बात करता हूँ तो पैड क्या है, मेरे पास एक डिस्क है छोटी सी, ठीक है, जिसका डाया फोर्टी फोर है, जिसका ओवरऑल बिग हाइट जो मैक्सिमम हाइट है वो थर्टीन है और मिनिमम हाइट टेन की है, ठीक है। तो उसको बनाने का ट्रिक क्या होगा वो बताऊंगा आपको कैसे करते हैं इसमें। उसके बाद बात करते हैं Bush की। तो Bush को बनाने के हमारे पास दो तरीके हैं, एक तो आप एक्सट्रूड से काम कर सकते हो, दूसरा आप रिवॉल्व से कर सकते हो कमांड्स, ठीक है। अब इसमें आप चेक करोगे तो आपका सेवेंटी सेवन है ये, हमारा यहाँ पे कितना आया था, sixteen plus sixty one seventy seven, but ये हमारा ओवरऑल था। बट जो आप ये बना रहे हो Bush, ये Bush आपका पूरा अंदर नहीं जाएगा, ठीक है। तो उस हिसाब से हम चेक कर लेंगे। तो दिखा रहा है कि सिक्सटी टू जो आपकी ये स्टेप है वो आपका टेन एम एम का है। यहाँ पे हमारे पास सिक्सटी टू आ रहा है, वो थर्टीन एम एम का आ रहा है, वो हमें बाहर से दिखा रहा है थर्टीन एम एम का आपका, ठीक है। ये बाहर से बाहर आपका थर्टीन एम एम का है स्टेप, तो यहाँ पे वो टेन एम एम का है। इसका मतलब ये है कि आपका जो पीस होगा वो ऊपर लिफ्टेड होगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप चेक करते हो तो आपका यहाँ पे थर्टी सेवन दिखाया था उसने सिक्सटी फाइव डाया वाला, और यहाँ पर अगर हम चेक करते हैं तो उसने यहाँ पे सिक्सटी फाइव डाया का कुछ नहीं बनाया, बट Bush के अंदर उसने दिखाया हमारे पास कि हमारा जो आउटर डाया है वो फिफ्टी नाइन का होगा। उसके बाद फिर से सिक्सटी टू डाया दिखाया आउटर का हमारा, और फिर आउटर हमें दिखाया सेवेंटी सिक्स डाया, और फिर आउटर एटी थ्री, और थ्रू आउट जो इसके अंदर होल है वो हमारे पास दिखा रखा है डाया फोर्टी फोर का। इस हिसाब से यहाँ पे वेरिएशन दे रखी है उन्होंने डायमेंशन में इसकी हाइट की टेन, थर्टी सेवन, इलेवन, इलेवन, इसको सम करोगे तो सेवेंटी सेवन बन जाएगा। आपको दोनों डायमेंशन देने की जरूरत नहीं होती कि आप सेवेंटी सेवन दे रहे हो पूरी भी दे रहे हो, वो पिक ही नहीं करेगा, तो कैलकुलेट कर लेता है, सॉफ्टवेयर आपका स्मार्ट होता है, ठीक है। फिर Shaft है जो इसके ऊपर लगेगी, इसके अंदर जाएगी हमारी, इसका डाया फोर्टी फोर होगा, लेंथ सेवेंटी फाइव है। सेवेंटी फाइव लेंथ का मतलब ये हुआ कि जो आपका ये सेवेंटी फाइव लेंथ होगी वो इससे अंदर जा सकती है, पर वो जाएगी नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे डाया फिफ्टी सेवन है और इसका इंटरनल डाया फोर्टी फोर है, तो वो बाहर रुक जाएगा। जो आपका ये ऊपर मार्किंग कर रखी है जिसमें आपकी हैचिंग लाइन दिखा रहा है मटेरियल के लिए, माइल्ड स्टील के लिए, ये इसलिए दिखाई जाती है कि इसका मतलब है कि लेंथ इसकी कॉन्टिन्यूटी में बहुत ज़्यादा है, तो पूरा नहीं दिखा रहे कि आपको पूरा नहीं बनाना, तो इसको आप थोड़ा सा बना के रख सकते हो। तो मिनिमम आप देख सकते हो कि आपने ट्वेंटी रखना है, थर्टी रखना है, फोर्टी रखना है, वो आपकी चॉइस है, ठीक है। तो ये फिलहाल आपकी ड्राइंग रीडिंग है Foot step bearing की, ठीक है। अगर आपको इसमें लगता है कि मुझे अलग अलग करानी है हर एक पार्ट की, तो अलग अलग हर पार्ट की आपको अलग से करा दूंगा, ठीक है। तो गाइज अभी के लिए इतना आपका ड्राइंग रीडिंग का है, इसके बाद हम पार्ट मॉडलिंग करेंगे अभी, ठीक है। तो चलो good luck fut step bearing के लिए, आप कोशिश करना, बाकी मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ, मैं आपको पार्ट बना के इसमें वीडियो अपलोड कर दूंगा, वो आप चेक कर लेना, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि मैं मेहनत।